दोस्तों आपको पता होगा डेटा कितना महंगा हो गया है और फ्रेंड्स आपने अगर YouTube ओपन किया होगा तो देखा होगा ऑटोमेटिक ही वहाँ पर वीडियो प्ले हो जाते हैं। तो डेटा भी महंगा हुआ है और उसके साथ साथ YouTube पर अगर अगर स्क्रॉल डाउन करेंगे आप अपने MOBILE को, जैसा कि यहाँ स्क्रीन पर दिख रहा है, ऐसा करते हैं तो ये देखिए ऑटोमेटिक ही यहाँ पे वीडियो प्ले हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये क्या होता है, ये आपका डाटा जो MOBILE से आपने ऑन कर रखा है उसको धीरे धीरे ख़त्म करता है। तो इससे हम बचत कर सकते हैं, इस डाटा को हम बचा सकते हैं। YouTube से ही सेटिंग कर दी है और हम डाटा बचा सकते हैं। 25 नवंबर के बाद काफ़ी महंगा डाटा हुआ है, तो हर कोई थोड़ी बहुत कंजूसी करके काफ़ी सारा डेटा और डेटा के साथ साथ अपना पैसा भी बचा सकता है। तो इस वीडियो के साथ रहिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा लास्ट तक, स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि स्किप करोगे तो शायद आप ना कर पाएँ जो सेटिंग मैं बताने वाला हूँ। तो पूरा वीडियो देखना लास्ट तक, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि उसी से आपको पता चलेगा हमारा कौन सा वीडियो आया है। तो चलिए वीडियो।
तो दोस्तों यहाँ मैंने YouTube को ओपन किया है और यहाँ आप देखिए ये वीडियो अभी अपने आप ही प्ले हो जाएगा और ये देखिए प्ले हो गया। और फ्रेंड्स इसे आपको देखना नहीं है, लेकिन इसमें आपका डेटा जा रहा है, यानी आपके डेटा का नुकसान हो रहा है। तो यहाँ पे ये वीडियो देखिए, ये सारे वीडियो, ये ट्रेलर है, ये ट्रेलर भी यहाँ पे देखिए प्ले हो गया है। यहाँ पे टाइमिंग चलने लगी है और यहाँ से हमें इसे देखना भी नहीं है, फिर भी ये प्ले है, यानी यहाँ पे आपके डेटा का जो नुकसान होने वाला है वो होना चालू हो गया है। आप इसको बचा सकते हैं। यहाँ पे करना कुछ नहीं है, यहाँ पे सिर्फ आपको यहाँ पे ऊपर वाली साइड में आपका लोगो दिख रहा होगा, जो भी आपने जिस भी अकाउंट से या जिस नाम से अपना YouTube बना रखा है, YouTube चैनल बना रखा है या फिर YouTube पर आपने कोई अकाउंट बना रखा है, वहाँ पे क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं, your channel, YouTube studio, time watch it, get YouTube premium, और ऐसे करके यहाँ पे नीचे साइड में आपको दिख जाएगी सेटिंग। सेटिंग पे जैसे ही आप जाएंगे तो सबसे पहले जर्नल दिख जाएगा। जर्नल में जो भी आपको करना है कर लीजिए, वरना आपको यहाँ पे जर्नल के नीचे जो दिखाई देगा datasaving, यहाँ पे datasaving पे आपको क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे ऊपर दे रखा है datasaving मोड, इसको ऑन कर देना है। अब यहाँ पे ये आपने अगर ऑन कर दिया दिया है फ्रेंड्स तो उसके बाद ये काफ़ी सारे ऑप्शन आए। वीडियो को फ्रेंड्स पूरा देखना और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेटिंग आ रही है, reduce video quality, reduce download quality और only download over wifi and ऐसा करके कई सारे यहाँ पे अपलोड ओवर वाईफाई ओनली। तो यहाँ पे जो भी आपको बंद करना है वो बंद कर दीजिए। और उसके बाद अगर आपको datasaving करनी है, जो कि वीडियो प्ले हो रहा था वो यहाँ पे बंद हो गई है, तो एक बार फिर YouTube में जाके देख लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब हम आ गए हैं YouTube में और यहाँ पे ये बंद हो जाएगा आपका YouTube दोबारा से प्ले होना। तो यहाँ पे आपका डेटा की बहुत बड़ी बचत हो सकती है। आप भी अपने MOBILE में यहाँ पे डेटा बचा सकते हैं सिर्फ इस सेटिंग को करने के बाद। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, आपने वीडियो पूरा देखा।